Hello everyone, तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपके लिए गुजरात बोर्ड का हिंदी जो कि क्लास ट्वेल्थ का है, इसके चैप्टर नंबर फोर अकेली, इसके हमारे One Word Question आंसर करने बाकी थे, तो उसे हम इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। ये जो है ये अकेली चैप्टर ये लिखा है मनु भंडारी ने। यह मनु भंडारी हैं, इन्होंने यह चैप्टर, इस कहानी की रचना की है, जिसका मुख्य पात्र है सोमा बुआ। सोमा बुआ पे आधारित यह कहानी हमने पढ़ी थी। तो आइए इसके एक वाक्य क्वेश्चन आंसर को हम करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। इसका पहला क्वेश्चन है, अकेली कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? तो हमने अभी भी देखा कि अकेली कहानी का प्रमुख पात्र सोमा बुआ है। सोमा बुआ पे आधारित ही ये पूरी कहानी है। सेकंड क्वेश्चन है, सोमा बुआ को अपनी ज़िंदगी किसके भरोसे काटनी पड़ती थी? तो सोमा बुआ को अपनी ज़िंदगी पास पड़ोस वाले के भरोसे काटनी पड़ती थी। क्यों? क्योंकि युवावस्था में ही उनके बेटे हरखू की मृत्यु हो गई थी, जिसके कारण उसके जो पति हैं, सोमा बुआ के पति, वो उस दुख को सहन नहीं कर सके और वो तीर्थवासी हो गए। तो सोमा बुआ अकेले ही रहती थी, इसीलिए उन्होंने अपनी ज़िंदगी पास पड़ोस वाले के भरोसे काटती थी वो। थर्ड क्वेश्चन है, सोमा बुआ के बेटे का क्या नाम था? तो सोमा बुआ के बेटे का नाम हरखू था। फोर्थ क्वेश्चन है, सोमा बुआ को किसके ब्याह का न्योता नहीं मिला? तो सोमा बुआ को अपने समधियाने की किसी लड़की के ब्याह का न्योता नहीं मिला। सोमा बुआ के यहाँ उनके देवर के रिलेशन में, संबंधी में किसी लड़की की शादी थी, तो उसी शादी को लेकर सोमा बुआ ने कितनी तैयारियां की थी, लेकिन उन तैयारियों के बावजूद भी, समधी होने के बावजूद भी सोमा बुआ को उस लड़की के ब्याह का न्योता नहीं मिला था। फिफ्थ क्वेश्चन है, सोमा बुआ की छोटी सी डिबिया में कितने रुपए थे? तो सोमा बुआ की छोटी सी डिबिया में सात रुपए थे।
जिसमें से उन्होंने कुछ रुपए राधा को दिए थे, पाँच रुपए, और खरीदारी करने के लिए कहा था शादी में तोहफा देने के लिए। तो ये हमारे यहीं पे एक वाक्य वाले क्वेश्चन आंसर समाप्त होते हैं। उम्मीद है ये आपको समझ में आए होंगे। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। Thank you.